आप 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 सू हाई गाईस वेल्कम बैक टो माई चैनल इस वीडियो में आपको में तीन सिक्रेट फीचर्ड्स के बारे में बताने वाले हूँ इंस्टाग्राम के जो कि आपके लिए बहुत यूस्फुल रहेंगे जो कि पहला फीचर है जिसके दो आप चेक कर सकते हो कि आपने किन-किन लोगो को रिक्वेस्ट सेंड की है और उन लोगों ने अभी तक आपकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट नहीं की है तो चलिए देख लेते हैं उन महान लोगों को आपको करना है यहां पर प्रोफाइल पर क्लिख आपकी उसके बाद उपर थ्री लाइन्स पर देन सेटिंग्स में जाना है आपको after that आपको security का option मिल जाएगा इस पर आपको click करना है then आपको data access का option मिलेगा data access पर click करना है after that आपको यहाँ पर बहुत सारे options मिल जाएगे but इस मैं से मैं आपको एक option के बारे मैं बताने वाला हूँ जो की है connections connections मैं आपको यहाँ पर current follow request का option मिल जाएगा view mall पर click करने के बाद view mall पर click करते जाओगे वो वो लोग मिल जाएगे वो वो महान लोग मिल जाएगे जिनने आपके request अभी तरह नहीं की है तो आप इनको copy करके यहाँ पर paste करके cancel कर सकते अपने request को यह देखिए जिसे की request को cancel कर सकते आप तो उससे क्या रहेगा आपकी self respect बढ़ जाएगी अपने खुद के नज़रों में राइट तो चले हम second feature के ओर चलते second feature यह है कि अगर जिसे कहीं भी आप किसी popular place पर हो या फिर जगा पर हो या फिर कहीं भी हो आप तो अगर आपके सामने कोई person फोटो खीच कर instagram पे upload कर रहा है तो अगर आपको उनकी photo चाहिए या फिर उनका username चाहिए तो आप ले सकते हो instagram के थूँ जी हाँ तो काफी हद तक मिल जाता है यहाँ पर तो देखिए जिसे कि आप c21 mall जीसे कि इंदोर में c21 mall है मैं इंदोर से हूँ तो c21 mall में हूँ और आपके सामने कोई लड़का या फिर लड़की photo खीच रहे हैं और instagram पे अगर वो post करते हैं तो आपको उनकी picture दिख सकती है कैसे यहाँ पर आपको जो भी जगा है उसका नाम लिखना है उसके बाद आपको यहाँ पर fourth number पर place का option मिल जाता है यहाँ पर आपको full address देखना है कि यही address है कि उसके बाद आपको यहाँ पर photos मिल जाएगी उस place की यहाँ पर recent पर आप click करोगे तो अभी जो भी recent 2-3 second में upload की हुई है या फिर 10-20 minute में upload की हुई है वो सारी photos आपको मिल जाएगी अगर वो इनसान मेच होता है photos से तो आप उसको follow कर सकते हो this is nice ओके सो चलते हैं हम next next feature यह है जिसके अंदर मैं आपको करके नहीं बताऊंगा सिर्फ मैं आपको बता दूँगा ठीक है तो जैसे कि आपको पता है आप Instagram पे story डालते हो तो 50 जैसे कि आपके 50 लोग देख लेते है तो आपको पता है आप जानते हैं कि जो जो देखते जाते होंगी उपर name आता जाता है बट 50 लोग के बाद इसा होता है कि आपको दो लोग की रैण Jewely प्रोफाइल दिहती है तो जो दो लोग की प्रोफाइल दिखती है वह वो लोग है जो आपकी प्रोफाइल को सबसे ज़्याधा विजिट करते हैं तो इस तरीके साब पता लगा सकते हैं कि तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन प्रेस कर लिजेगा जिससे के आपको डिरेक्टली नॉटिफिकेशन मिल जाए थैंक्यू फर वाचिंग